हाय दोस्तों, आज के टाइम में जब भी हम देखते हैं कि जब भी कोई ग्रुप ऑफ पर्सनस खड़ा होता है या न्यूज़पेपर के थ्रू जब भी पढ़ते हैं तो हर तरफ चर्चा होती है, जो चीज़ होती है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपको पता नहीं तो चैट जीपीटी का नाम आपने रिसेंटली अभी हर जगह पे सुना होगा कि चैट जीपीटी के आने की वजह से बहुत सारी जॉब्स को खतरा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आ गई है तो लोगों के मैनुअल काम कम हो जाएंगे। ऑब्वियस सी बात है कि जब टेक्नोलॉजी ग्रो करेगी तो टेक्नोलॉजी ग्रो करने के साथ में मशीन्स इंट्रोड्यूस होगी, सॉफ्टवेयर इंट्रोड्यूस होंगे, तो मैनुअल वर्क कम होगा। मैनुअल वर्क कम होगा तो ऑटोमेटेड सिस्टम होगा, तो ऑटोमेटेड सिस्टम होगा तो ऑटोमेटेड सिस्टम्स को बनाने वाले लोगों की ज़रूरत बढ़ जाएगी। और ये ऑटोमेटेड सिस्टम्स बनाते कौन है? ये सब बनाते हैं प्रोग्रामर्स। तो इसीलिए गवर्नमेंट भी ऑलरेडी लॉन्च कर सकती लॉन्च कर चुकी है new education policy. New education policy के अंदर क्या है कि बच्चों को जितना जल्दी अर्ली एज के अंदर हो सके मोटिवेट किया जाता है प्रोफेशनल कोर्सेज के थ्रू। और प्रोफेशनल कोर्सेज के बारे में उनको करा, उनको इंस्पायर कैसे करा जाएगा? जब उनको नॉलेज होगी प्रोफेशनल कोर्सेज होते क्या हैं कि अगर प्रोग्रामिंग सीखनी है या सिविल इंजीनियरिंग में जाना है, मुझे डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, या मुझे आर्टिस्ट बनना है, या मुझे कोई और काम करना है, तो उसके लिए उनको नॉलेज होनी चाहिए कि हमारे पास में काम करने के तरीके कितने सारे हैं। तो उसी प्रोसेस के अंदर ही हमारे Summer Camp हम लगा रहे हैं। online summer camp होगा जो कि 10 दिन तक चलेगा, जिसके अंदर कि हम बच्चों को नॉलेज देंगे प्रोग्रामिंग की, प्रोग्रामिंग सीखते कैसे हैं, प्रोग्रामिंग छोटे छोटे प्रोग्राम्स के थ्रू बताएंगे कैसे गेम्स बनाते हैं, HTML, JavaScript और CSS को यूज़ करके। तो लेकिन इन सबसे पहले आपको ये आइडिया होना चाहिए कि प्रोग्रामिंग सीखना ज़रूरी क्यों है, क्योंकि प्रोग्रामिंग सीखने से हमारे बच्चे के अंदर जो पर्सनैलिटी के अंदर डेवलप होते हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से होते हैं, जो कि जनरली आजकल बच्चों के अंदर पाए नहीं जा रहे हैं। जैसे कि मान लीजिए हमारे बच्चों के अंदर प्रॉब्लम सॉल्व करने की हैबिट नहीं होती, क्योंकि जैसे आजकल का ये चल रहा है माहौल कि जैसे कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं तो बच्चे भी, बच्चे छोड़ो बड़े भी कहते हैं यार प्रॉब्लम आ गई इस काम को छोड़ दो। लेकिन जो प्रोग्रामर्स होते हैं उनके अंदर आदत होती है कि जो प्रॉब्लम उनके सामने आई है, चाहे लॉजिकल प्रॉब्लम हो, इमोशनल प्रॉब्लम हो, चाहे किसी भी तरीके की हो, उस प्रॉब्लम को सोल्व करने की उनकी आदत होती है। क्यों? क्योंकि जब वो प्रोग्रामिंग करते हैं तो उनके सामने जो भी प्रॉब्लम आएगी उसको पहले डीपली स्टडी करते हैं। डीपली स्टडी करने के बाद में उसको सोल्व करने के जितने भी उसके पास में रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, उन जितने भी प्रोसेस अवेलेबल हैं, उन सब में से बेस्ट प्रोसेस को चूज़ करते हैं और बेस्ट प्रोसेस को चूज़ करके मिनिमम रिसोर्सेज अवेलेबल के साथ में उसको हैंडल करते हैं और रिजोल्व करते हैं। तो ये जो सारा प्रोसेस है उसके अंदर एक प्रोग्रामर के साथ में क्या है, उसके एक तो पेशेंस लेवल बहुत बढ़ जाता है कि वो एक हर किसी चीज़ के इतना जल्दी इम्पेशेंस नहीं होता। दूसरी उसके अंदर एक जिद आ जाती है कि मुझे सामने अगर प्रॉब्लम आई है तो सोल्व करना ही करना है, ऐसा नहीं हो सकता कि कोई प्रॉब्लम ऐसे सोल्व नहीं हो सकती, क्योंकि हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन तो होता है, बस हमको अलग तरीके से सोचने की ज़रूरत है। और अलग तरीके से सोचने के लिए उसको मजबूर करा जाता है प्रोग्रामिंग के थ्रू। क्यों? क्योंकि उसके सामने डिफरेंट डिफरेंट टाइप की प्रॉब्लम्स आती हैं, तो उनको सोल्व करने के लिए वो अलग अलग तरीके ढूंढता ही ढूंढता है। उसके अंदर वो हेल्प लेता है अपने कलीग्स की, अपने बुक्स की, गूगल की, सब पे सर्च करके वो किसी भी तरीके से वो सोल्व करता है। इनको सोल्व करते टाइम पे उसकी क्रिएटिविटी बढ़ जाती है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि एक ही तरह की प्रॉब्लम्स आएंगी। अगर आज वो एजुकेशन इंडस्ट्री में काम कर रहा है, कल हो सकता है मेडिकल इंडस्ट्री में काम करे, परसों हो सकता है फाइनेंस इंडस्ट्री में काम करे। तो जितने तरह की प्रॉब्लम्स उसके सामने आएगी अलग अलग रिसोर्सेज के हिसाब से, अलग अलग इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग, तो उसी तरह की प्रॉब्लम्स को सोल्व करने की उसकी हैबिट बनती जाती है। तो मतलब कि वर्सेटाइल पर्सनैलिटी हो जाती है कि उसके अंदर किसी भी चीज़ से वो डरता नहीं है। दूसरा, जब प्रॉब्लम्स को सोल्व करने की उसकी आदत हो जाती है तो कॉन्फिडेंस बंदे का बूस्ट बूस्ट हो जाता है। कॉन्फिडेंस बढ़ गया तो बंदे की कम्युनिकेशन स्किल्स भी अपने आप बढ़ने लगती है। क्यों? उसे अपने ऊपर भरोसा होता है कि मैं जो बोल रहा हूँ वो सही बोल रहा हूँ। क्यों? उसको नॉलेज है। अगर मेरे पास नॉलेज ही नहीं होगी तो मैं बात कैसे करूँगा? और नॉलेज कैसे होगी? क्योंकि जब भी प्रॉब्लम सोल्व करते हैं, प्रोग्रामर्स प्रोग्राम करवाते हैं तो अलग अलग तरह के सॉफ्टवेयर बनाते हैं अलग अलग तरह के क्लाइंट के साथ में डीलिंग करते हैं। तो अलग अलग प्रॉब्लम्स आपके सामने आई तो कि जितने तरह के लोगों से आप बातचीत करोगे तो उनके बातचीत करने के तरीके को आप देखते हो कि कौन सही कर रहा है, कौन गलत कर रहा है, उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को टैकल करना भी जान जाते हो। अल्टीमेटली प्रोग्रामिंग सीखने के बाद में आपके करियर के अंदर बहुत अच्छी ग्रोथ होती है, क्योंकि फ्यूचरिस्टिक है, फ्यूचर सब कुछ आईटी का ही होने वाला है। तो इस तरीके से प्रोग्रामर या प्रोग्रामिंग सीखने से बच्चे की जो स्किल्स होगी उसके अंदर क्या क्या डेवलप हो जाता है, उसकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स डेवलप हो जाती है, कंप्यूटेशनल थिंकिंग डेवलप हो जाती है, उसकी क्रिएटिविटी डेवलप हो जाती है, पेशेंस लेवल उसका हाई हो जाता है, उसके अंदर एक जिद आ जाती है, पॉजिटिव जिद। ऐसी नहीं कि मुझे कोई खिलौना चाहिए तो चाहिए, ऐसी जिद पूरी नहीं होती है, ऐसी जिद भी नहीं करता बच्चा। इस प्रोग्रामिंग की जिसकी हम बात कर रहे हैं उसके अंदर ये जिद आती है, मेरे सामने अगर कोई प्रॉब्लम आई है तो मुझे उसको सोल्व करना चाहिए, मुझे उसको सोल्व करने की जिद है, मैं सोल्व करके रहूँगा। तो इस तरह की सारी प्रॉब्लम्स को सोल्व करा जाता है बच्चों के अंदर प्रोग्रामिंग स्किल्स को डेवलप करके। अब बात करते हैं Summer Camp की। Summer Camp दस दिन का होगा, एक जून से स्टार्ट होगा, नौ से दस की लाइव क्लास होगी। यूट्यूब का जो हमारा चैनल है उसी चैनल के ऊपर लाइव क्लासेज होगी। चैनल को क्लासेज के अंदर अटेंड करने के लिए आपको सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है। अगर सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आप चैनल के ऊपर कमेंट पोस्ट नहीं कर पाएंगे लाइव क्लास के अंदर, तो आपके जो भी डाउट्स है वो हम सोल्व नहीं कर पाएंगे। तो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वेट कीजिए कि हम क्लासेज स्टार्ट करने वाले हैं, और भी इन्फॉर्मेशन होगी तो इसी चैनल के ऊपर अपडेट हो जाएगी। तो आप चैनल को अपडेट को रेगुलरली चेक करते रहें। तो और चैनल जैसे आपका Summer Camp कंप्लीट होगा और एकेडमिक सेशन स्टार्ट होगा तो हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपको जो एकेडमिक सेशन के अंदर भी जो कंप्यूटर साइंस की जो बुक्स हैं, जो प्रोग्रामिंग्स हैं उसके अंदर, या किसी कंप्यूटर साइंस रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम सिलेबस आपका है उस पूरे सिलेबस को कवर करने की इसी चैनल के ऊपर कोशिश करेंगे।